नमस्कार दोस्ते हैं वैक्ति के सौभाब के बारे में किस राशी वालों को कौन से कपड़े पहनने चाहिए बात करते हैं मेश शासी वालों कोई यदि आपकी राशी मेश है और आप किसी कांग के लिए भाल जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप कैसे लग रहे हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने कपड़ों को थोड़ा महत बदे यदि आप सुद्ध फैवरिक के करते हैं तो कपड़े लाल, पीले और नारंगी का ही चेल करें और यदि जो कपड़े नहीं पहने चाहिए वह हैं नेले और काले गलर के कपड़े को आप अपने से दूरी रखिए और कोशिश ये करिए कि जो पकषियों से बने हुए जो कपड़े होते हैं उन से भी दूर हमेशा आपको कपड़े ऐसे पहने चाहिए जिसमें बहुत ज़्यादा कट्स हो डिजाइनिंग हो और वहें आपको और में ज़्यादा आकर्शक दिखा दिखाती है मेरे शासी वाले यदि इंटरव्यू के लिए भी जा रहे हैं तो वहें परिधान सिंपल ही पहने सिंपल उन्हें बहुत ज़्यादा शूट भी करता है और साथ के साथ उनके उपर अच्छा भी लगता है जिससे कि उनके बैक्तित हुका नेचर उनके सामने नज़र आता है यदि मेशासी वाले किसी शादी में भी जा रहे हैं तो अपने कपड़ों की चॉइस ऐसी रखने चाहिए कि जिसमें कट्स जादा हो या फिर डिजाइन जादा हो जिससे कि उनको और भी जादा अच्छा लगे हमेशा इनकी चॉइस मोडल टाइप में होती है या फिर उनकी चॉइस ऐसी होती है जिसमें की उनकी चीजे जादा उभर कर नज़र आएं तो इसलिए अकसर देखा जाता है कि ये लोग पक्षियों के कपड़ों को जादा पसंद करते हैं पक्षियो के design के कपड़े जादा पसंद करें जिसके वज़ा से इनको थोड़ा बहुत परिशानी हो सकते हैं कि और भी चाल जबते हैं तो ध्यान गुत एक चैयन करते समय पक्षियों से बना कुछ भी कपड़े open डिजाइन नहीं लेकर आने हैं वह आपके लिए अच्छे नहीं रहेंगे और आप अपनी जीवन में सब वलता चाहते हैं सबसे पहले अपने कपड़ों को महत्वे दीजिए तो ये है मेरे शासी वालों को कैसे कपड़े पहनने चाहिए मेरे इस वीडियो को लाइक शेर और सबस्क्राइब करना ना भूले